Nifty की daily analysis में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, market ने शुकरवारों के अपना close दिया है, 22,475 जो पीछले close से लगबग 172.0 के market अपना close दिया है, बाकी कई दिनों से 19 तारीक से 18 तारीक से दिखा जाएगा तो market में लगातार, बड़े-बड़े momentum के साथ market बंद हो रहा है, इस तक नए-नए date announce होते रहेंगे, इस दर्मयान आपको momentum volatility मार्केट में दिखते जाएगी, यह volatility कब तक रहेगा, सबसे पहली बात यह है, यह volatility जितना उमेद है कि market में जब तक election का result पूल तरीके से declare ना हो जाए, तब तक market में आपको इस तरीके के high games आपको दिखते जाएगे बात अब आती है कि market में इस तरीके के बड़े-बड़े candles हमको और कितने दिन दिखेंगे, यह market अब कितना उपर जाएगा यह कितना नीचे जाएगा, अगर देखा जाएगा तो market ने बहुत शांदार दुबारा से 22,800 के range को market ने फिर से यहापे एक बार touch किया था, यह market का यह आज का, जो आज का मतलब शुकुरवार और बुधवार यह दो दिन थे, बुधवार तो नहीं, बुधवार को चुटी, मंगलवार को, तो मंगलवार और शुकुरवार market ने यह दो दिन में market के strong resistance को चुआ था, जो 22,800 के पास से market गुज़र रहा था, market, निफ्टी के अगर में बात करें, तो market में यह fall बहुत बड़ा है, और इस fall ने जो 49,000, माफ किजिएगा, 22,47480 का जो range है, इस range को भी breakdown देखे, market इस level पे आ गया है, अगर हम इस range को देखेंगे, जहां पे market कई बार अपना support ले चुका है, वो है 22,449, अगर आप देहन से देखेंगे, तो market इस range पे बहुत दिन तक market रहा है, अब market में अगर एक दिन भी, अगर gap down market खुलता है, तो market में यह जो support, जिस support के भरोसे, traders अभी भी यहाँ पर बैटे हुए है, यह आपको जल्दी और नजर नहीं आएंगे, market अगर यहाँ पर 50 से 100 point तक market अगर गिरावट के साथ कल खुलता है, तो मतलब gap down अगर खुलता है, तो market में आपको बड़ी गिरावट और जादा नजर आएगी, बात आती है कि market में कब तक और कितना बड़ी गिरावट आएगी, तो सबसे पहले market इस level को जरूर टच करने जाएगा, जो होगा 2221 का, याद रखिएगा यह नंबर 22211 market का strong support अब हो December महिने से, December महिने से December में market इस range के अंदर शामिल हुआ, और दिरे दिरे करके market अभी इस तरीके से आगे बढ़ता जा रहा है, market में हम इस level को और भी कई दिनों, कई हफ्तों तक और आगे देख सकते हैं, हाँ, एक बात याद रखिएगा कि market यहाँ पे इस range के नीचे अगर close दे देता है, एक दिन में कुछ नहीं होगा, दो दिन हमें चाहिए ही चाहिए, तो दो दिन market अगर close दे देता है, तो हमें यह जो एक funnel है, यह जो channel market का है, यह channel फिर आपको तूटता हुआ नजर आएगा, यह कब होगा जब market इस trend line को market breakdown देगा, और market उसके बहुत ज़्या प्रादा ताकत ऐसे सनके हो जाती है, इसलिए याद रखिएगा बड़े quantity में trade करना, मतलब अपने पैरों पे कुलाडी मारना हो जाएगा, अगर आपके दिशा में market नहीं जाता है, तो, हाँ, किसी दिन आपकी दिशा में market चला जाएगा, आप सोचेंगे, अरे बहुत पारी के बाद से एक भी दिन ऐसा नहीं कि marketing जैसा काम कर रहा हूँ, यहाँ पर consolidate उसके बाद market उपर गया, फिर market नीचे आया, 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 हर एक दिन market अलग अलग तरीके से काम कर रहा ह मार्केट इसके नीचे जाएगा ज्यादा चांसे तो मार्केट के आगे के आने वाले समय में गैब डाउन की है बस अभी आपको देखना है कि मार्केट कितना गैब डाउन खुलता है और उसके हिसाब से ही आप ट्रेट करेंगे तो अड़ी देर हम भी राइटिंग के और चर्चा करेंगे देखते हैं राइटिंग में क्या हुआ पड़ा है निफ्टी ने शुकरवार को भी 22,800 के रेंज को बहुत अच्छा खासा मार्केट वहाँ से टच करके बाहस बापस आया जहां पे लगबग 33,000 यहां पे हमें पूट राइटर्स दिखे थे और उनके मुकाबले में लगबग 2,80,000 के आसपास कॉल राइटर है तो मिला कि मार्केट अभी बुलिश तभी होगा या पैसे तब आपको ज़्यादा बनता हुआ दिखेगा जब मार्केट 22,800 के ऊपर मार्केट ट्रेट करना शुरू करेगा डे टाइम फ्रेम पे उससे पहले मार्केट में हम बहुत ज़्यादा अभी यह उमीद नहीं कर सक मार्केट बहुत ज़्यादा बुलिश होगा अभी ज्यादा से ज़्यादा बेरिश ही रहे गा याद रखिएगा अब मार्केट इन सब रेंज में अगर आप देखेंगे तो हर जगा आपको सिर्प और से भी आपके कॉल राइटर ज़्यादा दिखता हुआ नजर आएगा वो हमारे पास है ये 22,200 का, 22,500 का, 22,250 का, यही सारे जो स्ट्रॉंग, 22,300 भी है, तो ये सारे चीज़े हमारे लिए बहुत जादा स्ट्रॉंग सपोर्ट है, मार्केट जब इनके पास आएगा, तो बहुत प्रबबिलिटी के साथ मार्केट आगे बढ़ेगा, जैसे के 22,300, यहाँ पर मार्केट एक बार वापस जाने के लिए तैयारी जरूर कर सकता है, तो कल अगर मार्केट आपको 100 पॉइंट, अगर मार्केट ग्याबदान खुलता हुआ दिखेगा, तो मार्केट सीधा सीधा यहाँ पर 3500 के आसपास खुलेगा, 22,300, 2330, 2320 इस दरमयान अगर मार्केट आपको खुलता हुआ दिख रहा है, तो मार्केट खुलने के साथ-साती हमें थोड़ा सा यहाँ पर बाइंग शुरुवात में नजर आ सकती है, क्योंकि हम देख रहे देख पा रहे, 1500 पे, 200 पे, मार्केट का जो रेंज है, वह बहुत सुन्दर बना हुआ है, पूर्ट राइटर के नजरिये से, इसलिए आप बहुत जादा पैनिक होके, ट्रेट करने मत जाईए, अपने काम करेंगे, तो चीज़े बहुत बैतर होती जाएगी, थोड़ी दिर पंदा मिट के टाइम फ्रेम पर हम देखेंगे, कि मार्केट अगले दिन के लिए किस तरके का कारेकरम का आयोजन कर रहा है, पिछले 19 तारिक से एप्रिल महिन के हम देखेंगे, तो मार्केट में सेजार चार्सोचपपन का, इस रेंज में मार्केट बहुत दिन तक रहा, उसके बाद बेशक मार्केट या पर बुलिश भी होता हुँ, हम देखा है, 29 तारिक को, 26 तारिक को मार्केट बुलिश हुआ, वापस इसी रेंज पर आके मार्केट को बंद वोना था, मतलब जिस जगह पे market ने कई बार बहुत ज्यादा strong support लिया है, वही चीज market अभी बहुत ज्यादा strong आपको, माफ किज़िए का यहां पे resistance लिया, यहां पर market support लेता हुआ दिकि रहा है, लेकिन यह सारे support हवा में पानी हो जाएगा, या पानी में हवा हो जाएगा, जब मार्केट में आपको gap down नजर आएगा, क्यूंकि हमने देखा है कि मार्केट तीन तारिक को इतना strong market बेरिश हुआ, यहाँ पे कोई भी buyers ताकत लगा, दिखिए है, यहाँ पे swing low किसी ने नहीं तोड़ा, यह मार्केट नीचे आया, यहाँ पे consolidated किया, नीचे गया, फिर मा जियान से देखेंगे, तो market 50% भी market cover नहीं कर पा है, उसके बाद फिर मार्केट में हमने गिरावट देखा, और देर देर करके market इस candle को भी पूरा नहीं कर पा है, यहाँ से इसके नीचे ही रहा, तो कुल मिला कि यह surprise action की, यह surprise action की बात है, जो लोग बहुत जादा हाँ बहुत सारे लोग ने सोचा की बस भाई, हाँ, यहाँ से हमें अभी support मिल गया है, कौन से level से? 22,456 के पास से market में support मिल गया है, यहाँ से market बहुत बढ़िया bullish हो जाएगा, चलो यहाँ से call ले ले लेते हैं, अगले कुछ minute के बाद market सीधा नीचे, कुछ मतलब कितना? अदे घंटे के अंदर market इस से और नीचे आ गया, तो यहाँ सब के sell हीट हो गया, इसी तरीके से market sell hunting के लिए निकलेगा, आपको कल फिर से निकलता हुआ दिखेगा, लेकिन इस sell hunting में अगर market बड़ा gap down होता है, तो sell hunting में आपको जादा सुभीद होगी, यहाँ से market का way, market का तरीका, market का momentum एक तरफ आ रहेगा, market दो तरफ नहीं चल सकता है, अगर market में आपको कल अगर बड़ा gap down दिखता है, तो, सबसे पहरे बड़े gap down की बात करते हैं, अगर market 200 point, 200 point, 300 point, अगर market gap down कुल रहा है, तो ऐसे समय पे, जितना ज़्यादा हो सकता है, कि आप quantity कम रखिए, क्योंकि वैसे भी market बहुत ज़्यादा slow हो जाता है, लेकिन उसके बदले में, market अगर आपको इस range के बीतर, मतलब, अगर कहीं पे भी, आज के high, मैं आपको दुबारा दिखा देता है, एक बार, कि दुबारा दिखाने से आपको चीज़े यहापे बहुत अच्छे समझ में आएगी, यहापे high अगर मैं आपको note करवा दू, देखिएगा, यह high है, और इसे के साथ मैं low को भी note करवा देता हूँ, यह अच्छा low है, अब देखिए हमें, इस दो point के बीच में, high और low के बीच में कहीं पे भी market कुले, quantity कम रखिएगा, क्योंकि यहापे market में callers का pressure करेगा, तो market बहुत देरे-देरे-देरे range में आएगा, लेकिन कभी कबार ऐसे exceptional भी होते है, कि market में आपको high और low, पिछले दिन के high low के बीच मार्केट रहता है, तो थोड़ा सा आपको consolidate करता है, लेकिन बाद में फिर बड़े momentum भी हमने देखा है, तो यह one way momentum है, यहापे consolidate किया जरूर था, मतलब यह मैं आपसे इतना ही कहना चाता है, कि कल अगर market इस range के भीतर अगर शुरू होता है, तो market consolidate करने के लिए वद्दे हो जाएगा, market को मजबूरी हो जाएगी, यहाँ से market दीरे-दीरे price action बना है, हर बार एक ही बार में, एक ही दिर्शन में market ऊपर नह को अगर तेजी से भागेगा, जब market 22,212 के level को तोड़ के नीचे जाना शुरू करेगा, यहाँ से market बहुत तेज, बहुत तेज, बहुत तेज, बहुत तेज market नीचे गिरना शुरू करेगा, और वही एक समय होगा, कि आपको बहुत से यहम के साथ market को hold करना है, और जहाँ पर आपको लगता है कि हमें exit कर देने से अच्छा profit हमारा book हो रहा है, तो वहाँ से आप निकल सकते हैं, वीडियो अगर अच्छा लगए तो like, share, subscribe जरूर कीजिएगा, आपसे मैं अगले वीडियो मिलता है, तब तक के लिए, जैहिन!